हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? मैं यशिका चौहान स्वागत करती हूँ आपका आपके यूट्यूब चैनल student-india पे। तो आज हम इस वीडियो के अंदर उपसर्ग के बारे में पढ़ेंगे कि उपसर्ग क्या होते हैं। हमने हमारी प्रीवियस वीडियो के अंदर शब्द भंडार पढ़ा था, इस वीडियो के अंदर हम उपसर्ग पढ़ेंगे। ठीक है, देर ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब उपसर्ग और प्रत्यय दो चीज होते हैं। उपसर्ग और प्रत्यय दो चीज, चीज होते हैं, जिसमें से हम इस वीडियो के अंदर उपसर्ग को पढ़ेंगे, प्रत्यय हम अगली वीडियो में देखेंगे। तो उपसर्ग जो होते हैं वो क्या करते हैं, शब्द है ना, कोई भी शब्द उससे पहले, कोई भी शब्द होगा उससे पहले आ जाएंगे और उस शब्द का जो अर्थ है, अर्थ है ना, उसको बदल देंगे, अर्थ को बदल देंगे। मतलब एक ओर से तो इनका जो अर्थ होता है वो भी मान लो कुछ नहीं होता, मतलब होता तो है उपसर्ग का अर्थ, लेकिन एक ना के बराबर होता है। हमें कई कई बार पता नहीं होता भाई इसका क्या अर्थ है, लेकिन जिस शब्द के पहले ये शब्द लगेंगे, जिस शब्द के पहले भी उपसर्ग लगेंगे, ये एक या दो वर्णों से ही बनते हैं, ज्यादा नहीं होते। और जिस भी शब्द से पहले ये लगेंगे वहां पे लगते ही ये उस शब्द का क्या कर देंगे, अर्थ को परिवर्तन कर देंगे। उसका अर्थ होगा कुछ और, लेकिन उपसर्ग के लगते ही उसका अर्थ क्या हो जाएगा, एकदम बदल जाएगा। एग्जाम्पल से देखते हैं, उदाहरण हमारा हार। अब हार हम सब लोग जानते हैं क्या होता है। एक तो भाई तुम हार गए, मतलब उसकी जीत नहीं हुई, वही होता है, उसकी जीत नहीं हुई भाई, वो जीत के नहीं आया, हार गया। एक होता है पहनाने वाला हार, जो हम मालाएं बनाते हैं उसे हार कहते हैं। ये दो हार होते हैं, लेकिन इसी हार के आगे अगर हमने ये आ लगा दिया, जिसका मतलब हमें पता नहीं, और हमने ये आ लगा दिया, आ प्लस हार मिलके क्या बना, आहार। और अब जो ये आहार बना है इसका अर्थ क्या है, भोजन, खाना। इस हार का क्या अर्थ था, हम जो हार के आ जाते हैं भाई, जीतते नहीं है। और दूसरा हम मालाएं बनाते हैं, कहाँ वो और कहाँ भोजन, कनेक्शन भी देख लो बिल्कुल नहीं है, फिर भी इस आ के लगने से उसका अर्थ क्या बन गया, आहार, भोजन। ऐसे ही हार, उसका मतलब यही होता है। ये आया सन, ये क्या है हमारा सन। अब इसको लगने से क्या होगा, सनहार।
ये क्या था? हार, इसको लगने से क्या हुआ? संहार। अब इसने मीनिंग फिर बदल दिया, मतलब इस उपसर्ग के लगते ही इसका मीनिंग फिर बदल गया, विनाश। इसका मतलब क्या है? विनाश। दोनों में ही कितना अंतर है, आ के लगने से भोजन और सन के लगने से क्या बना? विनाश। इसका संहार हो जाएगा हम कहते हैं, तो विनाश एकदम बिल्कुल ही अलग, बिल्कुल कनेक्शन नहीं हो रहा। लेकिन इन उपसर्ग के लगने से क्या हुआ है, ये इसका अर्थ चेंज हो गया। इन्हें ही हम उपसर्ग कहते हैं, जो शब्द के पहले आके उसका क्या कर देते हैं, अर्थ बिल्कुल बदल देते हैं। देखा इनका अर्थ कैसे बदला। अब इस उपसर्ग के कुछ भेद भी होते हैं। क्या होते हैं कि भेद कह लो, प्रकार कह लो। तत्सम उपसर्ग, तद्भव उपसर्ग, आगत उपसर्ग। कहोगे तत्सम तद्भव ये नाम तो हमने कहीं सुने हैं। हाँ आपने सुने हैं, आपने पढ़े होंगे, शब्द के जब भेद पढ़े थे वहां आया था तत्सम शब्द, तद्भव शब्द, विदेशी शब्द, देशज शब्द। बिल्कुल सेम ही इनका वही अर्थ है। मतलब क्या कह रहे हो, बिल्कुल सेम जो उनमें था वो यहाँ पे है। आगत आप लोगों के लिए नया है, लेकिन अगर मैं आपको एक और से बताऊं, इसे आप विदेशी शब्द भी मान सकते हो। कैसा विदेशी शब्द? जो हम विदेशी शब्द यूज करते थे वहां पे, वो मान के चलो, वो नहीं मान लो कि ये वही है, ठीक है, कोई अंतर नहीं है, बस वहां इसे विदेशी कहते थे, यहीं से आगत कह दिया, ओके। लेकिन इन दोनों में तो नाम भी वही और इनका कार्य भी वही है। ऐसे उपसर्ग शब्द जो संस्कृत भाषा से डायरेक्ट आ गए, हिंदी के अंदर डायरेक्ट आ गए, और वहां क्या था कि ऐसे शब्द जो संस्कृत भाषा से बिल्कुल डायरेक्ट आके हिंदी में प्रयोग किए जा रहे हैं, जैसे कार्य बताया था मैंने, यहाँ पे क्या है, प्र, प्रा, अप, सम, अनु, सु, दु, ये क्या है, उपसर्ग है। आप कह रहे हो क्या बोल दिया ना, इनका कुछ अर्थ निकल रहा ना कुछ, क्या बोल दिया ये, है ना। अब देखो क्या है, प्रकाश, प्राज्य, अपकार, अवकाश, उत्पत्ति। नहीं समझ में आया होगा मैंने क्या बोला, नहीं समझ में आया होगा। पहले तो ये जानो कि जो ये शब्द आए हैं, मैंने जितने बताए ये तत्सम शब्द है, इसका मतलब ये शब्द डायरेक्ट संस्कृत में से हिंदी में आए हैं, संस्कृत में से हिंदी में आए हैं। वही हमारे तद्भव शब्द थोड़े से चेंजिंग के साथ, चेंजिंग मतलब बदलाव, ये आ रहे थे संस्कृत में, इनमें हुआ बदलाव, बदलाव होने के बाद ये आ गए कहाँ पे, हिंदी में।
देखो यहाँ पे थोड़ी सी क्या हुई है, कार्य हुआ है, कुछ थोड़ा सा क्या हुआ, कार्य हुआ है, लेकिन यहाँ कुछ कार्य नहीं हुआ। यहाँ इनको रोकने वाला कुछ नहीं, चलते गए चलते गए चलते गए, हिंदी में आ गए। यहाँ इनको रोक दिया, यहाँ आए, आते ही देखा भाई चल रही थी गाड़ी ट्रैफिक के बीच में, उस ट्रैफिक ने इनका टाइम भी लेट कर दिया कुछ तो ये मान लो, और वो बदल भी दिए। ठीक है, तो ये है हमारे क्या है, तद्भव शब्द जो बदलाव के साथ आए। तो इसका मतलब ये सारे क्या है, तत्सम शब्द है, कोई बदलाव नहीं है, डायरेक्ट संस्कृत से आए हैं। अब प्र, प्र है यहाँ पे, ये प्र, इसका मतलब क्या बना, प्रकाश। अब मैंने बताया था ये जो शब्द है, मतलब जिस भी शब्द के आगे उपसर्ग लगेगा उसका कोई ना कोई अर्थ जरूर होगा। अब कई बार क्वेश्चन पेपर में आके जाते हैं, आपको आहार ही दे दिया तो आपसे वो पूछेंगे कि इसमें बताओ उपसर्ग कौन सा है। इतना पता है कि वो हमारे सबसे पहले आएगा, तो आप वहां जाके कोई देखेगा आहा, फिर आप वहां सोचोगे क्या, वहां पे आपको इनका जब आप इनका क्या करोगे, विच्छेद करोगे, इनको जब अलग करोगे तो आपको विग्रह करते समय आपको देखना होगा कि जब पीछे का शब्द आएगा उसका कोई अर्थ होना चाहिए। अब आपने लिख दिया आहा, ये हमारा उपसर्ग है, प्लस में और ये हमारा क्या है, शब्द है। इस अर का कोई अर्थ निकला? नहीं निकला, सॉरी अर नहीं और, इसका कोई अर्थ निकला? नहीं निकला। इसका कोई अर्थ है? नहीं है। आप लोग को तो ये उपसर्ग का अर्थ ही नहीं है, लेकिन हमें जो मूल शब्द चाहिए उसका तो कोई अर्थ होना चाहिए ना, उसका तो कोई अर्थ होना चाहिए, लेकिन यहाँ तो कोई अर्थ है, सॉरी यहाँ तो इसका कोई अर्थ है ही नहीं। तो मतलब इसका हमने जो विग्रह किया है, जो उपसर्ग बताया है, वो गलत है। आप जब इनका विग्रह करोगे तो वहां आप जो भी मूल शब्द देखोगे उसका क्या होना चाहिए, अर्थ जरूर होना चाहिए। जैसे हार, हार का मैंने अर्थ बताया होता है। अब यहाँ पे आप लोगों को पता है कि जो ये प्र है ये क्या है, हमारा उपसर्ग है। एक परसेंट आप मान लीजिए कि ये प्र उपसर्ग नहीं है, मान लीजिए कि ये प्र उपसर्ग नहीं है, तो आपको कहे कि इसका भाई विग्रह करके हमें बताओ कि इसमें क्या उपसर्ग है और क्या हमारा मूल शब्द है। तो अब कोई क्या करेगा, प्रक, कोई कुछ भी देखेगा, कोई मतलब कि ऐसे कुछ भी बना के आप लिख दोगे, पर पक्का क्या वो उसका उपसर्ग होगा? नहीं। तो इसके लिए आपको मूल शब्द ढूंढना होगा। भाई इसमें मूल शब्द क्या बन रहा है? अब इसमें मूल शब्द है हमारा कास। क्या है? कास।
इसमें मूल शब्द है हमारा काश। अब काश को तो हम सब जानते हैं, काश मेरे पास ये चीज होती, काश मैं ऐसा कर पाता, काश मेरे पास आज थार होती। थार तो जानते होगे आप, कार का नाम है, पर है तो नहीं, क्या करें। तो ये काश जो है ना, ये इसका क्या है, मूल शब्द है। अब यहां आया प्रकाश, हमने इसमें भाई मूल शब्द ढूंढ लिया, हमने टुकड़े टुकड़े कर दिए और मूल शब्द ढूंढ लिया। हम नहीं छोड़ेंगे, हमें चाहे कुछ भी करना पड़े अपना मूल शब्द हम ढूंढ लेंगे। मूल शब्द ढूंढते ही, मेन जो शब्द है उसे ढूंढते ही हमारे पास जो बचा वो हमारा क्या है, उपसर्ग है। जो भी बचा वो हमारा उपसर्ग है। ये आया क्या फिर प्र, काश तो क्या हो गया हमारा मूल शब्द हो गया, तो बचा क्या उपसर्ग, प्र। अब ऐसा ही आता है प्राज्य, साफ साफ दिख रहा है आप लोगों को, मूल शब्द है जय, तो बचा क्या उपसर्ग हमारा, प्र। अपकार, अब अपकार में क्या है देख सकते हो, कार, कार है हमारा शब्द है। यहाँ पे किसी का नाम भी हो सकता है, जैसे मोहन, रोहन, ऐसे कोई नाम भी आ सकता है, तो डरने की बात नहीं है। मान लो ये कार है, कार आप लोग जानते हैं एक शब्द है, हमें पता है कार क्या होता है। तो कार हमारा हो गया मूल शब्द, बचा क्या अप, बस मूल शब्द ढूंढ लिया, जो कुछ भी बच गया वो क्या है हमारा फिर उपसर्ग है, वो ही हमारा क्या है, उपसर्ग है। अवकाश, अभी भी बताया काश एक मूल शब्द है, तो इसमें बचा क्या, अव, ठीक है। उत्पत्ति, उत्पत्ति में क्या उपसर्ग होगा, उत्पत्ति, पत्ति हमारा एक मूल स्वर्ग, वो मूल शब्द है, क्या है, मूल शब्द है, तो बचा क्या, उत। ये तय के नीचे हलंत आएगा क्योंकि यहाँ पे तय क्या है, आधा है। ये हमारा क्या बचा, उपसर्ग बचा, और मूल शब्द आ गया हमारा ये संपत्ति, उपसर्ग क्या हो गया, सम, ठीक है। अनुकर्मण, कर्मण उससे आगे आ गया अनुकर्मण, क्या है हमारा, एक मूल शब्द है, तो अनु क्या हो गया हमारा एक, सॉरी कर्मण एक, हाँ मूल शब्द है, और अनु हमारा हो गया उपसर्ग, ठीक है। दु, दुर्लभ, दुर्लभ, मैंने क्या बोला, दुर्लभ, इसमें क्या उपसर्ग है और क्या प्रत्यय है? आप लोग देखते ही बताओगे दू, क्योंकि यहाँ दू लिखा हुआ है, लेकिन नहीं, इसमें दू नहीं, इसमें दूर है। क्या है इसमें? दूर। क्योंकि देखो अगर आप इसमें दू निकालते हो तो आपके पास बचेगा क्या? रलब। ये कोई शब्द है? नहीं है ना, तो कहां से आपने ये निकाला? फिर तो यहाँ दो आ जाएगा। कहां से ये निकाल दिया आपने दो? चेक करना होगा। अगर आप यही निकालते हो दूर, दूर प्लस लब, क्या बन गया हमारा? दुर्लभ। ठीक है ना, दुर्बल, दुर्लभ शब्द आ गए हैं। ओके, ऐसे आपको ढूंढने हैं। मुझे लगता है आपको समझ में आने लग रहे होंगे। कभी आपकी कोई डाउट रह जाए तो कमेंट सेक्शन में बताते रहना, ताकि मैं उसको क्लियर करती हूँ। बहुत ईजी है, बस आपको विग्रह पे थोड़ा ध्यान देना होगा। विग्रह ठीक कर दिया तो उपसर्ग समझ लो आपके पास आ जाता है, आ जाएगा। तद्भव उपसर्ग चेंज होने के बाद क्या पे आए? हिंदी में आए। ट्रैफिक आया, उस ट्रैफिक से बच बच के बच बच के हमारे हिंदी में आए, लेकिन फिर भी वहां पे बदलाव हो गया। जैसे अध, ओ, उन, ए, भर, ये कहाँ से आए हैं? संस्कृत से थोड़े से बदलाव के कारण आए हैं। अचर, अब इसमें क्या है हमारा उपसर्ग? देखो क्या उपसर्ग है इसमें हमारा? अ। अब ये अ कैसे है? आपको मैंने बताया मूल शब्द निकालो, मैंने अ उपसर्ग बताया तो आपके पास क्या बच गया? चर। चर मतलब चरना, चरना क्या हो गया हमारा? चर। तो बचा क्या? अ। तो अ हमारा क्या हो गया? एक उपसर्ग हो गया। अमर, मर शब्द हो गया और अ उपसर्ग हो गया। उनसठ, सठ एक शब्द हो गया और उन हमारा उपसर्ग हो गया। दुबला, अब इसमें क्या है? बला। बला एक क्या हो गया हमारा? मूल शब्द। और बचा क्या? दू। जो ये दू बचा है ये है हमारा उपसर्ग। चौपाई, इसमें आप कमेंट सेक्शन में बताना कि हमारा उपसर्ग क्या है। चौपाई में कमेंट सेक्शन में बताना मुझे कि हमारा उपसर्ग क्या है, या फिर कह सकते हो कि इसका विग्रह करके आप कमेंट सेक्शन में बता देना। आगत उपसर्ग मैंने बताया बिल्कुल विदेशी वालों होता है, जो विदेशों से आए हो, मतलब हिंदी के ना हो, संस्कृत के भी ना हो, विदेशों से, विदेशों से फारसी भाषा, अंग्रेजी भाषा, इनसे हमारे किस में आए हो? हिंदी में आए हो वे शब्द। जैसे बा, बे, बीला, गैर, बद, कितने अजीब अजीब से वर्ड है। हम्म अब देखो कमजोर, इसमें क्या है? जोर, एक मूल शब्द है, थोड़ा जोर लगाओ हम कहते हैं। बच्चा क्या? कम, तो कम क्या हो गया हमारा? एक उपसर्ग हो गया। बेकार, ये तो मुझे लगता है आप लोग बता दोगे, तो इसे भी कमेंट सेक्शन के लिए छोड़ दूं, मुझे लगता है इसे आप बता दोगे। तो ये और ये दोनों किस्म होने चाहिए हमारे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। लाजवाब, अब लाजवाब का तो आप लोग जानते ही हो, जवाब हो गया हमारा मूल शब्द, बचा ला, ये क्या हो गया हमारा उपसर्ग, ठीक है। गैर कानूनी, कानूनी हमारा कानून, गैर बचा हो गया उपसर्ग। बदतमीज, तमीज हम लोग जानते हैं क्या होता है भाई, तुझमें तमीज नहीं है, बदतमीज, तो इसमें क्या बचा? बद, तो ये हो गया हमारा उपसर्ग, ठीक है। बेकार हो गया, बेकार तो ये जितने भी आए ये विदेशी शब्द थे। तत्सम शब्द आपको पता है हिंदी में डायरेक्ट आ जाए संस्कृत से तत्सम शब्द, थोड़े बदलाव के कारण आए तद्भव शब्द, विदेशों से आए हमारे आगत शब्द, सॉरी आगत उपसर्ग, यहाँ उपसर्ग है, शब्द की बात आए तो वो और होते हैं, उपसर्ग अलग होते हैं, ठीक है। उपसर्ग क्या होता है? सबसे पहले लगते हैं और लगते ही उसका अर्थ क्या कर देते हैं? बदल देते हैं। ये थे उपसर्ग। कोई डाउट रह जाए कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। Thanks for watching my video.